नमस्कार, मैं हूँ नई दिल्ली में और हमारे साथ हैं पीके चौरसिया जी, जो कि दैनिक भास्कर में पत्रकार हैं। आइए जानते हैं जिस तरीके से आज हाई कोर्ट का एक फैसला आया है, एक टिप्पणी की गई है हाई कोर्ट की तरफ से। जस्टिस आ, मैं आपको नाम भी बता दूं, न्यायमूर्ति मुक्ता गुप्ता की पीठ ने यह अहम टिप्पणी की है कि शादी करने से खत्म नहीं हो जाता दुष्कर्म का आरोप। आइए जानते हैं पीके चौरसिया जी से, जो कि दैनिक भास्कर में पत्रकार हैं। और मैं आपको बता दूं, ये जो पेपर में छपा है, ये जो भी टिप्पणी आई है, ये दैनिक जागरण के पेपर में आई है। तो सर, आपका पहले मैं स्वागत करती हूँ अपने चैनल में। जिस तरीके से आज हाई कोर्ट ने टिप्पणी की है कि शादी कर करने से खत्म नहीं हो जाता दुष्कर्म का आरोप, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, जो दिल्ली उच्च न्यायालय का जो फैसला आया है बहुत ही स्वागत योग्य है। और मुक्ता गुप्ता की जो खंडपीठ है उसने ऐतिहासिक फैसला बेटियों के लिए, इस देश की लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए दिया है। और हालांकि ये इस तरीके के फैसले बहुत पहले आ जाने चाहिए थे, क्योंकि इस तरीके हैं बहुत सारे देश में पेंडिंग हैं और ऐसी तमाम लाखों की संख्या में बेटियां हैं, महिलाएं हैं जो ऐसी चीज़ों का शिकार हैं। तो ख़ास तौर पे देखने में ये आता था कि दुष्कर्मी कोर्ट में ही बोलता था कि नहीं, मैं शादी करने के लिए इस लड़की से तैयार हूँ। तो कोर्ट भी कहीं न कहीं आ, सोचती थी कि ठीक है, यदि शादी करने के लिए तैयार है और लड़की के माता पिता उसके परिजन यदि तैयार हो जाते थे, एग्री हो जाते थे, तो कोर्ट शादी करवाने के लिए तैयार हो जाता था और शादी हो भी जाती थी। तो ऐसी स्थिति में उनका बचाव हो जाता था। लेकिन आज का जो फैसला है वो बिल्कुल ही अलग है और देश की बेटियों के लिए, देश की महिलाओं के लिए बहुत अहम फैसला आया है। और इस तरीके की जो घटनाएं होती थी वो ज़्यादातर शहरों की अपेक्षा गांव और देहातों में बहुत ज़्यादा होती थी। और हमें ऐसा लगता है कि आज बेटियों के लिए बहुत ही अच्छा फैसला आया है और इससे अच्छा फैसला आ नहीं सकता था। और मुक्ता गुप्ता ने जो फैसला दिया है, वास्तव में वो खुद भी एक महिला हैं और महिला होने के नाते वो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझती हैं कि क्या फ़ैसला होना चाहिए और किस तरीके से फ़ैसला देना है जिससे इस देश की महिलाएं और बेटियां सुरक्षित रहें। तो उन्होंने उसी को ध्यान में रखते हुए ये फ़ैसला दिया है और हमें लगता है कि ये बेटियों के लिए सबसे अच्छा फ़ैसला है और आज का दिन उनके लिए स्वर्णिम जैसा है।
और इस तरीके की जो घटनाएँ सामने आ रही थी तो रेपिस्ट क्या कहता था कि ठीक है रेप मैंने किया है बट मैं लड़की से या महिला से मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। तो ऐसी स्थिति
शादी कर भी लेते हैं और शादी करके छोड़ देते कि ताकि वो रेप केस से बच जाए और लड़की को फिर बाद में छोड़ देते हैं शादी करने के बाद।
जी, इस तरीके की घटनाएँ बहुत ज़्यादा सामने आई हैं कि शादी करने के बाद वह अपने घर नहीं ले गया और उनको जो एक पत्नी का दर्जा होता है वो तक नहीं दिया और वो रेप केस से सिर्फ बचने के लिए उसकी मंशा ये नहीं थी कि उनसे शादी करना है या इनको अपने घर में रखना है या पत्नी का दर्जा देना है, वह सिर्फ रेप केस से बचने के लिए ऐसे वारदात को रेपिस्ट कुछ लोग अंजाम देते थे।
हम्म। हम्म। अंजाम देते हैं।
तो उसको लेकर के ये बहुत बड़ा फैसला है। अब ऐसे लोगों की गिरफ्तारी होगी और निश्चित तौर पर जो इस देश की पीड़ित बेटियाँ हैं, महिलाएँ हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा दिन है। और आज का जो फैसला है, यही फैसला आज से लगभग लागू हो जाएगा और इस तरीके के जितने भी केसेस आएंगे उस पर इस कोर्ट की जो टिप्पणी है, जो आदेश है, वह पूरे देश में लगभग लागू होगा और एक तरीके से नज़ीर भी बनेगा। और कोई भी वकील अगर इस तरीके का मामला आता है और मुक्ता गुप्ता के केस में जो आया हुआ आदेश है उसको यदि जज के सामने रखता है तो निश्चित तौर पर रेपिस्ट जेल जाएगा, चाहे वह भले ही शादी कर ले। यदि महिला कहती है या लड़की कहती है कि नहीं इसने मेरे साथ रेप किया है तो निश्चित तौर पर उसकी गिरफ्तारी होगी और वह जेल जाएगा।
अच्छा, कुछ लड़कियाँ ऐसी भी हैं जो कि अपने समाज में जो उनका नाम जो है ओपन ना हो, समाज के डर से एक होता है कि उस मान मर्यादा को लेकर के ऐसे केसेस जो हैं दब जाते हैं, कई इस वजह से जो है अपनी शिकायत दर्ज नहीं कराती हैं, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, शहरी क्षेत्र में तो इस तरीके के जो मामले हैं बहुत कम नज़र आते हैं, क्योंकि शहरी क्षेत्र की जो लड़कियां हैं काफ़ी जागरूक हैं और आज के टाइम में डिजिटल ज़माना है, तो डिजिटल में और डिजिटल के साथ ही साथ जो दिल्ली, लखनऊ या टू की जो सिटी है वहाँ के वहाँ की जो लड़कियाँ हैं वो ज़्यादा जागरूक हैं। तो वो हालांकि अब वो परिस्थिति बदल गई है, अब वो मामला दर्ज करवा रही हैं। हाँ, ग्रामीण क्षेत्र की जो बेटियां हैं, जो महिलाएं हैं, उनके लिए ये थोड़ी सी समस्या पैदा होती है, क्योंकि गांव और समाज में ख़ास तौर से ग्रामीण क्षेत्र में लोक और लिहाज की बात होती है तो वहाँ पर बेटियाँ और महिलाएं इस मामले को लेकर के सामने नहीं आ पाती हैं, जिसको लेकर के तमाम संस्थाएं हैं जो काम कर रही हैं, सरकार भी उन बेटियों को जागरूक कर रही है और बच्चियों का जो एजुकेशन है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो इसको लेकर के एक जो जागरूकता चल रहा है सोशल रूप में भी और सरकार के भी तरफ से, और उसमें हम लोग देखते हैं कि महिला थाना जैसे अलग बना दिया गया है, उनके लिए अलग हेल्पलाइन बना दी गई है। तो ये सब चीज़ें जो सरकार की तरफ से की जा रही हैं, तो ये ऐसी बात नहीं है कि शहरों में ज़्यादा लड़कियां जागरूक हैं, गांव में नहीं, गांव में भी हैं, लेकिन हाँ थोड़ी सी उनके अंदर और ज़्यादा अवेयरनेस लाने की ज़रूरत है। और हमें लगता है कि आज का जो फैसला है उनके लिए भी बहुत अच्छा है और आज का दिन उनके लिए खुशियों वाला है और महिलाओं के लिए, बेटियों के लिए और ख़ास तौर से उनके लिए जो पीड़ित बेटियां हैं, जो रेप की शिकार हैं, उनके लिए भी आज का दिन सबसे अच्छा और स्वर्णिम दिन है।
अच्छा, एक बात और कहना चाहूँगी, कुछ पेपर्स या न्यूज़ चैनल वाले होते हैं कि लड़की का नाम या पता उजागर कर देते हैं, इस पर क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइंस है कि लड़की का नाम या महिला का नाम और जो आइडेंटिटी होती है वो छुपा देनी चाहिए।
नहीं, आपने बिल्कुल सही सवाल किया है। सुप्रीम कोर्ट की ये गाइडलाइन है कि पीड़िता का नाम आपको उजागर नहीं करना है, चाहे वह प्रिंट मीडिया हो चाहे वह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो। ऐसी स्थिति में कई बार होता है, बड़े जो संस्थान हैं वो इस चीज़ का तो बहुत ध्यान रखते हैं, लेकिन हाँ कुछ जो छोटे या मझोले स्तर के जो अखबार हैं वो जानकारी के अभाव में इस तरीके की चीज़ें कई बार सामने आ जाती हैं कि पीड़िता का नाम सार्वजनिक हो जाता है। लेकिन मैं उनको भी सुझाव दूंगा जो मझोले और छोटे जो अखबार के लोग हैं उनको भी मैं सुझाव दूंगा कि आप सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का पालन करिए, क्योंकि नाम सार्वजनिक हो जाने के बाद पीड़िता की शादी में उसके साथ सामाजिक व्यवहार में बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। इसलिए हम सभी मीडिया बंधुओं को इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि सुप्रीम कोर्ट का जो गाइडलाइन है पीड़िता को लेकर के, उसका नाम उजागर नहीं करना है। और साथ ही हम लोगों का परम दायित्व है कि जो रेप की पीड़िता हैं, जो महिलाएं जो महिलाएं हैं,
कई बार विभाग से भी ऐसी गलतियां हो जाती हैं, जहां शिकायत दर्ज होती है वहां पे भी ऐसी गलतियां सुनने में आती हैं कि एजेंटी कई बार बता
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। पुलिस इस मामले पर पूरा ध्यान रखती है, वहाँ इस मामले को उजागर नहीं करती है। हाँ, मैं मीडिया के लिए जो आपने कहा है तो बड़े संस्थानों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये है कि कुछ छोटे संस्थान हैं जो जनका जानकारी के अभाव में इस तरीके से उनसे गलतियाँ हो जाती हैं, तो उनसे मैं भी अपील करूँगा कि जो पी पीड़ित पीड़िता हैं और उनके साथ इस तरह की घटना घटी है तो उनका नाम किसी भी स्तर पर उजागर नहीं होना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ पी के चौरसिया जी, जिन्होंने यही बताया कि जो भी पीड़िता है, महिला हो चाहे बच्ची हो चाहे वो लड़की हो, अगर उसके साथ ऐसा दुष्कर्म होता है या भी या फिर कोई भी ऐसी घटना होती है तो वो जा कर के अपनी कंप्लेंट कराए थाने में। उनकी पहचान जो है वो गुप्त रखी जाएगी, उन्हें किसी चीज़ की चिंता नहीं है कि उनकी पहचान को सार्वजनिक करा जाएगा। और जो ऐसे दुष्कर्म करने वाले लोग हैं उन्हें कहीं ना कहीं सज़ा ज़रूर मिलेगी।